बुजुर्गों के बताए तीस gharelunuskhe, आइए जान लेते हैं। नंबर एक, होठों पर कच्चा दूध कुछ दिन लगाने से होठों का कालापन दूर होता है। नंबर दो, दो चम्मच सौंफ चबाकर ऊपर से गर्म पानी पीने से पेट दर्द और गैस में लाभ होता है। नंबर तीन, मसूड़ों से खून आने पर एक चम्मच तिल को कुछ दिन चबा चबा कर खाने से लाभ होता है। नंबर चार, नियमित रूप से पिस्ता खाने से दिमागी ताकत बढ़ती है। नंबर पाँच, मछली का कांटा या बाल गले में फंस जाए तो केला खाएं। नंबर छः, किसी भी प्रकार की उल्टी में हरा धनिया कूटकर उसका सौ ग्राम अर्क पिलाने से उल्टी रुक जाती है। नंबर सात, संतरे के रस में नमक व काली मिर्च डालकर कुछ महीने पीने से नज़र की कमजोरी दूर हो जाती है। नंबर आठ, तुलसी के रस में शहद मिलाकर कुछ दिन पीने से चक्कर आने दूर हो जाते हैं। नंबर नौ, हल्दी को सरसों के तेल में मिलाकर शरीर पर लगाने से सभी प्रकार के चर्म रोग ठीक हो जाते हैं। नंबर दस, शहद में थोड़ा सेंधा नमक महीन पीसकर आँख में सुरमे की तरह लगाने से हर प्रकार के नेत्र रोग दूर होते हैं तथा नेत्र ज्योति बढ़ती है। नंबर ग्यारह, यदि कान में कीड़ा चला जाए तो कान में सरसों का तेल भर दें, कीड़ा बाहर आ जाएगा। नंबर बारह, दांत में दर्द होने पर अदरक का टुकड़ा नमक के साथ दांत के नीचे दबाने से आराम मिलता है। नंबर तेरह, रात को सोते समय काली मिर्च पाउडर में थोड़ा सा पानी मिलाकर मुहासों पर लगाने से मुहासे ठीक हो जाते हैं। नंबर चौदह, आग से जल जाने पर तुरंत प्याज कूटकर लगाने से जलन शांत होती है। नंबर पंद्रह, लकड़ी के कोयले को महीन पीसकर छान लें, इसे घाव पर छिड़कने से रक्त बहना बंद हो जाता है। नंबर सोलह, टमाटर का रस चेहरे पे लगाने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। नंबर सत्रह, मेथी और गुड़ मिलाकर खाने से कब्ज दूर हो जाती है। नंबर अठारह, सरसों का तेल कुछ दिन नाभि में लगाने से होंठ नहीं फटते। नंबर उन्नीस, तुलसी की माला पहनने से मलेरिया, प्लेग, खटमल और मच्छर से बचा जा सकता है। नंबर बीस, बच्चों को मिट्टी खाने की आदत छुड़ाने के लिए शहद के साथ केला खिलाएं। नंबर इक्कीस, प्रतिदिन ठंडे दूध में शहद मिलाकर पीने से शरीर में खून की कमी दूर होती है।
नंबर बाईस, आँख में मच्छर चला गया हो तो उल्टे पाँव पीछे की तरफ चलना शुरू कर दें। नंबर तेईस, अनार का छिलका पीसकर पानी के साथ सेवन करने से स्वप्न दोष की शिकायत दूर होती है। नंबर चौबीस, मुंह में छाले होने पर टमाटर के रस में पानी मिलाकर दिन में दो तीन बार कुल्ला करने से लाभ होता है। नंबर पच्चीस, गर्म दूध में हल्दी पाउडर डालकर कुछ दिन पीने से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। नंबर छब्बीस, अदरक के टुकड़ों पर काला नमक लगाकर भोजन से पूर्व खाने से भूख खुलकर लगती है। नंबर सत्ताईस, यदि बच्चा रात को बिस्तर में मूत्र करता है तो एक अखरोट की गिरी व किशमिश रात को सोने से पूर्व दस दिन तक खिलाएं या एक सूखा छुआरा सुबह खाली पेट खिलाएं। नंबर अट्ठाईस, खसखस के बीज नींबू के रस में पीसकर शरीर पर मालिश करने से सूखी खुजली दूर हो जाती है। नंबर उनतीस, आग से जल जाने पर मिट्टी के तेल को रुई के फाहे से लगाएं। नंबर तीस, दिल की धड़कन बढ़ती हो तो सेब का मुरब्बा सुबह खाली पेट सेवन करने से लाभ होता है। तो ये थे बुज़ुर्गों के बताए तीस gharelunuskhe. उम्मीद है आपके काम आएंगे। Thanks for watching.